Hello and welcome viewers to healthier youtube channel जैसे ही पता चलता है कि महिला प्रेगनेंट है उसके मन में कई सवाल उठने लगते हैं जैसे कि प्रेगनेंसी के दोरान क्या खाया जाए और क्या नहीं उसी मेंसे एक सवाल होता है कि क्या प्रेगनेंसी के दोरान गुड़ खाना सुरक्षत है या नहीं आईए आज के इस वीडियो में देखते हैं कि pregnant महिला को गुण का सेबन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और साथ ही देखेंगे गरववस्था के दौरान गुण खाने के फायदे pregnancy में गुण का सकते हैं या नहीं बहुत से लोगों का मानना है कि गुड़ पूरे नौ महीने खाया जा सकता है लेकिन क्योंकि गुड़ गर्ब होता है इसलिए ये सला़ दी जाती है कि गर्वती महिला को पहले तीन से चार महीने में गुड़ का सेवन करना अबवाईर करना चाहिए लेकिन फिर पाचवे महिने से गुड का सेवन शुरू कर देना चाहिए गुड विविन प्रकार के होते हैं सबसे अच्छा गुड पाम गुड माना जाता है जो तमिल नाडू में इस्तिमाल किया जाता है गुड में औशद ये गुड होते हैं जो गर्वस्था की कटनाईयों को कम करने में मदद करते हैं लेकिन ध्यान रहे, किसी भी चीज की अती अच्छी नहीं है इसलिए आप गुड का सेवन खास कर प्रेग्नेंसी के दौरान निमिटर मात्रा में ही करें एक दिन में एक चमच गुड से जादा ना खाएं आईए अब देखते हैं गुड का सेवन करने से क्या लाग होते हैं दर्द में राहत प्रेग्नेंसी के दौरान शरीर में दर्द रहना बहुत ही आम बात है ऐसे में आपको पेंकिलर नहीं लेना चाहिए इसके बजाए आप गुड का सेवन करें इससे जोडों का दर्द, जकड़न, आधी समस्याओं में राहत मूलती है खून साफ करने में मददगार होता है गुड गुड में कई अंटी बैक्टीरियल गुड होते हैं जो कुछ खतरनाक प्रकार के बैक्टीरिया से रक्त को साफ करने में मदद करते हैं जिससे गर्वती महिला प्रेग्नेंसे के दौरान भी स्वस्त रहती हैं क्योंकि गुड प्रेग्नेंट महिला के रक्त को साफ करने में मदद करता है जो होने वाले बच्चे और उसके विकास के लिए बहुत लाबदायक है बच्चे की सेहत अच्छी रहती है यदि गर्वती महिला गुण का सेवन सीमत मात्रा में करती है तो इससे बच्चे का वजन और सेहत भी अच्छी बनी रहती है महिला को कोई पाचन समन्दी समस्या भी नहीं होती और इससे उनकी हड्डिया मजबूत बनती है दूद की अशुद्या कम होती है यदि गर्वती महिला नियमत रूप से गुण का सेवन करती है तो उसमें दूद की अशुद्या भी कम हो जाती है यही कारण है कि गर्वती महिला को खास कर साथ में महिने से गुण खाने की सलाग दी जाती है गुण का सेवन करने से खून की कमी दूर हो जाती है गुर खाने से blood cell बनते हैं जिससे गर्वती महिला में खूल की कमी भी दूर हो जाती है और उसकी पती रक्षा प्रडाली मजबूत रहती है दूसरे कई तरह की बिमारियों और संक्रमन्ट से लड़ने में सहायता मिलती है गुर आपके शरीर का ब्लेड प्रेशर मेंटेन करने में भी सहायता करता है इसमें sodium की मात्रा कम होती है जो ब्लेड प्रेशर को नियंत्रन में रखता है गर्ववस्था के दौरान यदि गुर का सेवन किया जाए तो kidney stones होने का खत्रा भी कम हो जाता है पाने की कमी नहीं होती अक्सर देखा गया है कि प्रेगनेंजी के दौरान महिला में पाने की कमी हो जाती है ऐसे में यदि गुर का सेवन किया जाता है तो उसमें मौझूद potassium सामगरी के कारण महिला की शरीर में पाने की कमी को पूरा करने में मदद मिलती है साथ ही इसका सेवन करने से सूजन और दर्द में भी राहत मिलती है अंटी興्सिजन्स का अच्छा स्त्रोथ है गुर में अंटी興्सिजन्स भ्रपूर मात्रा में होते हैं यह आपके शरीर को कई तरीके से मदद करते है एंटी ऑक्सिजिटन्ट कैंसर, फिदैरोग, मोतिया बिंद आधी जैसे लोगों से लड़ने में मदद करता है गुर्ट तवचा के लिए भी बहुत अच्छा होता है यह मुक्त करनों से लड़ता है और उम्र बढ़ने को धीमा करता है याद रखें किसी भी भोजन को अधिक खाना आपकी ओवरॉल सेहत के लिए खराब हो सकता है खास कर प्रेगनेंसी के दौरान किसी भी भोजन को अपने आहार में शामिल करने से पहले अपने चिकित सक और पोशन विशेशक के से बात करें और यह सुनिश्यत करें कि आपको कितनी मात्रा में इसका सेवन करना चाहिए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में बस इतना है आशा करती हूँ आपको ये वीडियो सहायक और जानकारी पूम लगा है तो क्रिप्या इस चैनल को लाइक को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फामली के साथ भी शेर करें शायद किसी की मदद हो जाए थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो मीट यू नेक्स ताइम अंटल दिन स्टे हापी और हेल्दी